हेलो स्टूडेंट्स, आज हम पढ़ेंगे class nine chapter five. Chapter four तक हमारा कंप्लीट हो चुका है। चैप्टर फाइव में हमारे पास क्या है? Introduction to Euclid's geometry. Euclid की जो ज्योमेट्री है उसका introduction देखते हैं क्या है। एक्सियम्स, सबसे पहले क्या आता है इसके अंदर? एक्सियम्स। एक्सियम्स क्या होते हैं? Axioms are taken as universal truth without proof. Axioms हमारे पास एक यूनिवर्सल ट्रुथ होता है जिसको प्रूफ की कोई ज़रूरत नहीं होती। एक ऐसा सच होता है, यूनिवर्सल ट्रुथ, एक ऐसा सच होता है जिसको प्रूफ की कोई ज़रूरत नहीं होती। जैसे हमारे पास सूर्य पूर्व दिशा से उदय होता है, ये हमारे पास क्या है? एक यूनिवर्सल ट्रुथ है। और पश्चिम में अस्त होता है, ये भी एक यूनिवर्सल ट्रुथ है। तो ये हमारे पास क्या है? एक्सियम्स, जो यूनिवर्सल ट्रुथ है जो विदाउट प्रूफ के हमारे पास सेटिस्फाई है। अब जैसे टू हमारे पास क्या है? इवन नंबर है, तो वो क्या है? यूनिवर्सल ट्रुथ है। ठीक है, अब देखते हैं क्या है यूक्लिड एक्सियम्स से। किसके एक्सियम्स के बारे में पढ़ेंगे? यूक्लिड के एक्सियम्स के बारे में। Euclid axioms, things which concern with one another are equal to one another. कोई भी कोई दो चीज़ें हैं, अगर वो एक जैसी हैं, क्या होती है? एक जैसी, देखने में कोई भी दो चीज़ें एक जैसी हैं तो one another are equal to one another, तो it means क्या बोल देंगे कि वो दोनों में कोई भी दो चीज़ें हैं अगर देखने में एक जैसी हैं तो क्या बोल सकते हैं हम दोनों इक्वल हैं। सेकंड है हमारे पास things which are equal to same things. कोई भी दो चीज़ें इक्वल हैं, एक दूसरे के इक्वल हैं, जैसे हमारे पास सेम साइज़ की है, सेम लेंथ की है, सेम हमारे पास उनका राउंड है, तो उसको हम क्या बोल देंगे? इक्वलिटी। यहाँ पे हमारे पास साइज़ से कोई इफेक्ट नहीं पड़ता, यहाँ पे हमारे पास देखने के लिए जैसे हमारे पास एक मैंगो है, एक हमारे पास छोटा मैंगो, एक बड़ा मैंगो है, लेकिन है क्या मैंगो, तो मैंगो दोनों इक्वल हो गए, बट यहाँ हमारे पास क्या है? साइज़। एक हमारे पास शॉर्ट साइज़ है, एक लॉन्ग साइज़ है, तो जो साइज़ है अगर दोनों इक्वल, अगर दोनों का साइज़ इक्वल है तो भी क्या बोलते हैं हम, दोनों चीज़ें कैसी हैं? इक्वल, एक दूसरे के बराबर हैं। The whole is greater than the part. जो वोल होता है, वोल क्या होता है? कंप्लीट। वोल होता है जैसे कंप्लीट, कोई भी चीज़ कंप्लीट हो गई, पूर्ण, ठीक है, वो हमेशा बड़ा होता है किससे? उसके पार्ट से। अब देखो ये हमारे पास कोई भी ऐसा ड्रॉ कर लिया, अब वोल बोल दिया, वोल मीन्स क्या है? ये पूरा का पूरा, ये जो पूरा का पूरा है ये बड़ा होगा किससे? चाहे इसका कितना भी बड़े से बड़ा पार्ट ले लें, लेकिन उससे तो ये बड़ा आना ही आना है। इसका अगर हमने बड़े से बड़ा पार्ट मान लिया, ये ले लिया, ये ले लिया हमने इसका बड़े से बड़ा पार्ट, तो ये आ गया हमारे पास ये पूरा का पूरा। लेकिन इस पूरे से तो कौन है, वॉल बड़ा है, फिर भी वॉल तो हमारे पास जो बाहर से बाउंड्री है वो वॉल है। वॉल हमेशा बड़ा होता है, अपने बड़े से बड़े पार्ट से बड़ा होता है। The wall is greater, wall हमेशा बड़ा होता है then the part, अपने पार्ट से। अब हमारे पास कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स हैं, क्या क्या हैं। A point has no part, एक पॉइंट होता है, ये हमारे पास क्या है, एक पॉइंट है जिसका कोई भी पार्ट नहीं होता। पॉइंट ऐसा होता है जिसका कोई भी पार्ट नहीं होता, ना उसकी लेंथ होती ना उसकी ब्रेथ होती। नेक्स्ट है the ends of a line are points. एक हमारे पास कोई भी लाइन है और लाइन का जो एंड होता है वो किस पे होता है, पॉइंट्स पे। लाइन का जो एंड होता है वो किस पे होता है, हमेशा पॉइंट्स पे। नेक्स्ट है the edges of a surface are lines. कोई भी हमारे पास मान लिया ये सरफेस बना दिया हमने, तो जो सरफेस बनाया है the edges of a surface, इस सरफेस की एजेस, ये हमारे पास क्या है, इसके एजेस are lines. ये क्या है, लाइंस। किसी भी सरफेस के जो एजेस होते हैं वो क्या होते हैं, हमेशा लाइंस। नेक्स्ट है the line has breathless length. जो लाइन है उसकी ब्रेथलेस लेंथ होती है, जो लाइन होती है उसकी हमेशा कितनी लंबाई होती है, एक लंबाई होती है बट उसकी क्या नहीं होती, चौड़ाई नहीं होती। ब्रेथलेस बिना चौड़ाई के लंबी होती है, लाइन है वो बिना चौड़ाई के होती है और लंबी होती है, लेंथ होती है बट ब्रेथ नहीं होती। इस surface has breadth and length only. एक जो सरफेस होता है, जैसे ये था हमारे पास एक सरफेस, इस सरफेस की लेंथ भी होगी और इसकी ब्रेथ भी होगी, लेकिन इसकी हाइट नहीं होगी। हाइट हमारे पास थ्री डी में आती है जब हमारे पास थ्री डायमेंशन आएंगे। अभी तक हम टू डी के बारे में पढ़ रहे हैं, तो इसलिए हमारे पास एक ऐसा सरफेस है जिसमें लेंथ और ब्रेथ आएंगी। जब थ्री डी आएगा तो उसमें हमारे पास हाइट आएगी। देखते हैं आगे यूक्लिड पोस्टुलेट। अब हमारे पास पूरा का पूरा चैप्टर किस पे डिपेंड करता है, यूक्लिड के पोस्टुलेट्स पे। यूक्लिड के पोस्टुलेट्स क्या है, यूक्लिड ने फाइव पोस्टुलेट्स दे रखे हैं, पांचों के पांचों पोस्टुलेट्स इंपॉर्टेंट है। और आपसे एग्जाम में पूछेगा कि यूक्लिड का फर्स्ट पोस्टुलेट क्या है, यूक्लिड का थर्ड पोस्टुलेट क्या है, यूक्लिड का फिफ्थ पोस्टुलेट क्या है, तो इसलिए आपको सभी पोस्टुलेट्स याद करने हैं। फर्स्ट है हमारे पास पी वन, फर्स्ट है पोस्टुलेट, ए स्ट्रेट लाइन, एक सीधी line may be draw from any one point to any another point. किसी भी एक पॉइंट से दूसरे पॉइंट के लिए क्या ड्रॉ कर सकते हैं, हम एक स्ट्रेट लाइन ड्रॉ कर सकते हैं। ए स्ट्रेट लाइन, एक सीधी लाइन मे बी ड्रॉ खींच सकते हैं फ्रॉम एनी वन पॉइंट, एक किसी भी एक पॉइंट से टू एनी अनदर पॉइंट, किसी दूसरे पॉइंट तक। एक पॉइंट से किसी दूसरे पॉइंट तक हम कोई भी स्ट्रेट लाइन ड्रॉ कर सकते हैं। ये हमारे पास है यूक्लिड का फर्स्ट पोस्टुलेट।
Postulate second, a terminated line, terminated lines can be produced indefinitely. Terminated lines कौन सी होती हैं? ऐसी लाइंस, ये हमारे पास कैसी है? Terminated line. Terminated line means जिसका ना स्टार्टिंग पता ना हमें एंड पता, तो उसको हम क्या बोलते हैं? Terminated lines. Can be produce, बढ़ा सकते हैं इनडेफिनेटली, उसको हम कितना भी बढ़ा सकते हैं। जैसे यहाँ तक थी हमारे पास, इसको हम इधर भी बढ़ा सकते हैं, इसको हम इधर भी बढ़ा सकते हैं। तो क्या है हमारे पास एक टर्मिनेटेड लाइन है, ऐसी लाइन होती है जो प्रोड्यूस कर सकते हैं, कितनी भी उसको प्रोड्यूस कर सकते हैं, ना हमें उसका ये कि हम उसको वन पॉइंट तक प्रोड्यूस कर सकते हैं, टू तक हम उसको इनफाइनाइटली कितना भी प्रोड्यूस कर सकते हैं, ठीक है। नेक्स्ट है हमारे पास पी थ्री। पी थ्री हमारे पास क्या है? इस circle can be draw with any centre and any radius. एक सर्कल, एक circle can be draw, draw कर सकते हैं विद एनी सेंटर, किसी भी सेंटर से, एंड एनी रेडियस, किसी भी सेंटर से कितनी भी रेडियस लेके हम कोई भी सर्कल ड्रॉ कर सकते हैं। जैसे हमारे पास जब हम सर्कल ड्रॉ करते हैं तो हमारे पास ये हमने सेंटर लिया, ठीक है, मान लीजिए ये हमारे पास सेंटर है, तो ऐसे करके हमने एक सर्कल ड्रॉ कर दिया। ये हमारे पास जो ड्रॉ हो गया ये क्या है, एक सर्कल। यहाँ पे हमारे पास ये सेंटर है और ये हमारे पास रेडियस है। उसके बाद अगर हम इसको कम भी कर सकते हैं, इसको कम करके भी हम ड्रॉ कर सकते हैं, और मान लिया हमने यहाँ से ड्रॉ कर दिया तो ये भी हमारे पास क्या बनेगा, एक सर्कल बनेगा, ठीक है। इसी तरह से हम क्या कर सकते हैं, कितने भी ड्रॉ करके दिखा सकते हैं कि किसी भी सेंटर से और किसी भी रेडियस के लिए हम कोई भी सर्कल ड्रॉ कर सकते हैं। नेक्स्ट है P four, all right angles are equal to one another. और राइट एंगल, राइट एंगल कौन सी होती हैं, जो 90 डिग्री का एंगल बनाती हैं। जितनी भी राइट एंगल्स हैं आर इक्वल, इक्वल होती है वन अनदर, दूसरी के इक्वल होते हैं। अब राइट एंगल्स हो गई 90 डिग्री का एंगल बनाते हैं, तो 90 डिग्री का एंगल चाहे तो आप ऐसे बना लो तो ये भी हमारा इक्वल है, चाहे आप किन्हीं भी दो लाइन को कट करके ऐसे बना लो, ये भी हमारे पास 90 डिग्री का एंगल है, ठीक है, और यहाँ भी हमारे पास 90 का है। तो चाहे ऐसे हो चाहे फिर ऐसे हो, दोनों में हमारे पास क्या है, ऑल राइट एंगल, जितने भी 90 डिग्री के एंगल हैं वो इक्वल होते हैं वन अनदर, एक दूसरे के इक्वल होते हैं। तो अब ये एंगल 1 है, ये 2, तो हम क्या बोल सकते हैं, दोनों राइट एंगल है तो angle 1 is equal to angle 2। Next है हमारे पास postulate 5, if a straight line falling on two straight line, एक स्ट्रेट लाइन, दो हमारे पास कोई भी स्ट्रेट लाइन है, फॉलिंग गिरी हुई है किस पे, a straight line falling on two straight line, make the, एक स्ट्रेट लाइन डाली गई है कि किसके ऊपर, दो स्ट्रेट लाइंस के ऊपर। Make the sum of two interior angles, और जो sum of two interior angles, interior angles ऑन the same side और सेम साइड पे ऑफ it और इसके कोई भी हमारे पास दो स्ट्रेट लाइन है, उनके ऊपर अगर एक स्ट्रेट लाइन डाली गई है तो उसके जो इंटीरियर एंगल्स हैं सेम साइड में इंटीरियर एंगल्स का सम क्या होगा, less than two right angles, less than कम होगा टू राइट एंगल्स, दो 90 डिग्री के एंगल्स से कम होगा। Then the two straight line meet on that side, then तब the two straight lines meet on that side. अगर हमारे पास इनके बीच में जो भी एंगल है वो 90 डिग्री से कम है, अगर ये 90 डिग्री से कम है तो इन लाइंस को जब भी हम ऐसे आगे बढ़ाते जाएँगे, ऐसे बढ़ती जाएँगी और कहीं ना कहीं जाके ये दोनों लाइंस मिल जाएँगी। और अगर ये पूरा 90 डिग्री का होगा तो 90 डिग्री का कब होता है, जब लाइन पैरेलल होगी, और लाइन अगर पैरेलल होगी तो कहीं भी नहीं मिलेगी। तो इसके लिए हमारे पास क्या करेंगे, हम ऐसे दो लाइन ड्रॉ कर देंगे और ये जो हमने एंगल बनाया है ये 90 डिग्री का नहीं है, 90 डिग्री का नहीं है तो ये भी ऐसे ही आगे बढ़ती रहेगी और ये भी ऐसे ही आगे बढ़ती रहेगी, कहीं ना कहीं जाके दोनों के दोनों मिल जाएँगी। ठीक है, तो ये था हमारे पास पोस्टुलेट 5 की कोई भी एक स्ट्रेट लाइन जब दो स्ट्रेट लाइन के ऊपर डाली जाती है तो उसमें जो इंटीरियर एंगल्स का सम है वो हमेशा दो राइट एंगल्स के सम से एक कम होता है। ठीक है, ये थे हमारे पास 5 postulates. Okay, thank you.